सेंट सुल्जर ताइम देखन वाले सारी दशकानों मेरे वलो प्यार परी नमस्कार और आज जसी पॉंचे के हाँ सेंट सुल्जर डिवाइन पब्लिक स्कूल में ब्राइन देवे जित्थ है आज जसोशल वर्कर मेडम परवीन अबरोल जी पॉंचे रे जो कि बच्चे जना इंटरेक्शन करंगे त्याओ फिर से भी चल देयां ते देख देयां ते सुन देयां अब यह खास है गलना बाता है तुसी सेंट सुल्जर डिवाइन पब्लिक स्कूल दे स्टूडेंट सो आवास ता देयो अब मेरे को यह कौन बताएगा कि सेंट सुल्जर डिवाइन पब्लिक स्कूल का मतलब क्या है मैं यहाँ से स्टार्ट करती हूँ आपके स्कूल से बताओ वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड संट स्पाही बहुत अच्छा है अब कौन बताएगा कि संट का क्या काम है संट कौन होते है जब किसी ने इस इंसिटूशन के मालिक ने ये नाम रखा होगा तो सोचा होगा कि मैं कैसे बच्चे यहाँ से समाज को दूगी कैसे बच्चे समाज को दूगी तो सेंट का क्या मतलब हो संत क्या करता है क्या करता है एक बात सुनिए यदि आज आप बोलने लगे तो फिर बहुत जल्दी यहां पर खड़े हो यह याद रखिए बोलिए क्या है से खड़े हो चार यह डिर्ण वेरीगुड काफी अच्छ है शेंट का क्या मतलब होता है जो हमें इश्क करवान चाथा शार्ट में मैं कि शींट का मतलब क्या है साधू, आदू हो नहीं जो परे पैन लेता हह साधू उच्छे काम करता है जो लोगों पच्छा बनाता है। मेर्नस्ट कुई है हम सबको पता है, जूट ना बोल सबूंददेतओ जोटबhhh करो। दोखा ना करो। हिंसा ना करो। सबको पता है ये जो संथ हमें वो चोले वाले संथ नहीं। जो सही मैनों में हमें स्थाते हैं, वो है सेंट, और शोल्टर, सपाही, सपाही कौन होता है, एक एक बच्चा, रे यूर हैंट और तेंड़, रे यूर हैंट, रे यूर हैंट, बॉइस में से, सपाही जादा बॉइस बनते हैं, ऐसे तो लड़कियं बन रही हैं, बच्चों म आपकी involvement मुझे चाहिए, very good, बिल्कुल ठीक है, shoulder रक्षा करते, देखो ये स्कूल आपको क्या स्खा रहा है, कि आपने साधू तब भी मनत, उनको भी मानना है, और injustice के against villain, ये है आपके स्कूल की define, definition, you are lucky कि आपकी स्कूल में पढ़ रहे हो, और आपको बहुत कुछ मिलगा, आज मेरे आने का मतलब ये है, मैं आपको latest आपका एक incident बताना चाहती, जिससे मैं motivate हुई, कि बड़े बच्चों की बजाए, मैं teenage, teenage क्या होती है, शायद आपको पता होगा, सबको पता है, ये almost, 12 से, जैसे ही 12 खतम होता है, तो 13, यहाँ से ये 13 लगता है, 19 तक, तो ये period बन जाता है, adolescence period, मैं अब थोड़ा सा इदर हो जाएए, ये बच्चे भी सुनेगा, तो उसके साथ जिसको कई नामों से पुकारा जाता है, कि पिशूर आवस्ता, बच्पन से जवानी की तरफ, जैसे हम इदर तरफ बढ़ते हैं, तब ये यो phase है, बहुत से नाम स्क्सेस है, पर इसके साथ ये full of सक्सेस भी है, स्क्सेस है तो सक्सेस भी है, अब हमने देखना है, कि how we should handle, यहाँ पे आने के लिए मेरा मन प्रेदे टीनेज को क्यों हुआ, ये अल्मोस्त एक महीने, पिछले की बात है, साथ सवा साथ का टाइम था, मैं वॉक कर रही थी, तो आप जैसी प्यारी बेटियां, एक आटो से उतरी, स्कूल में जाने की बजाए, वो एक गली में एंटर गए, बिल्कुल आपकी तरह उन्होंने ऐसे फोल्ड करके, जिसको पंजाबी में करेले भी कहनने हैं, वो बनाई हो इसी, एतना अक्स्पीरेंस हो गया है, कि चेरा देखने आपता लग जानदा है, कि बच्चे अधी सोच की है, ये बच्चे कित्थों तक की करना चांदे है, पढ़न वाले पास से है, किसे होर पास से है, एस स्टेई दे वेच, तुसी विकार देखना, तानों गुस्सा बहुत आ छोटी जी भी गल कर जाएंगे, तुसी टॉलेंड नहीं करोगे, क्योंकि एस देविच थोड़िया बाइलाजिकल चेंजी जान दिया बच्चे हैंचे, मेल, फीमेल, चाइल, जेड़े ने, सब चेंज आती है, कुछ चेंज किते ना किते, सादे मेंटल लेवल ते, कुछ इफेक्ट करना है, हुँच सब तो बडी गाल है, कि इसमों उसी पकड़ना किस तरह है, इसमों उसी हैंडल किस तरह करना है, मैं गल करनी से उस लड़कियां थी, तास्क मीटर जदो में तो अगे चलियां गया, मैं थोड़ा स्लो हो गई, एक लड़की ने अपने बैग चो कौम निकाल ली, दूसरी ने अद these issues, जोटियां खोलनी शुरू कर दो, उसमें बाद स्टेट करने शुरू करते हैं, हांची, चल रही हैं नाल, चल रही हैं सटक ते, गली समझ लो, मेन स्कूल है, मेन स्कूल दे सामने गली है, तो अदर चल रही है, मैं नू समझ आ गई, म बाल खोल रहे हैं असी में दसवर ही चोर कह दियो तुसी कही जाओगे उधे चेरे ता रंग नी बदलेगा क्योंकि चोर है यह नहीं तो थोड़ा जग कब रागियां है तो बच्चियां से मैं के मैंनु चलो मैं ता डेनाली ता डिसे ली दे कर जैननी है पुछी नहीं के की गल है इतनी स्कूलो लेना रही है ते नहीं नहीं मैं नहीं नहीं मैं नहीं नहीं मैं के अपने मदर दा मैंनू फोन नंबर दे उनना नहीं देता हिया मैं बहुता नहीं फोर्स कीता मैं के उ कि मैं मैं तीन बच्चेंगा एंडर की ती आं किक तुसी पर्टिकुलर होते फिर फोकस करो जेड़े बच्ची हो जानना जे जर्नल गल कैदोगे तो सब नो लगएगी तो जे बच्चिया नो फोकस हो जाएगा एक पर्सनल टीचर नो पता लगएगा तो उदे बारे अटिचूट टीचर ता बदल जाता है चाहे आपके यह नहीं बदल दा पर कुछ ना कुछा तक बड़े बच्चिया नो दबोलन तो बजाएगा एनना बच्चिया नो गाइड करना पहुंचे असे उन्हें ऑफिस सी गल कर रहे सी कि एक बच्ची ने कोई अपने मामाना मजाग कीटा फंदरा सोला साल दी लड़की सी अलो उसने एक थपड मार देता कि बड़े अना आन्लिस्स करना और पीरिड एंए को में स्टेस्फोल भी किया नलता नों सॉक्सेश्फफुल भी किया driving यह दी ता रोज पैसे ले आंदी यह नि मदब ता कुछ नहीं केंदी ए ता रोज से लीनल जांदी है जांदी मात आंदी दूसरी केंदी है कि मेरी मात जांदे पोच पूरा टीचर ने किता सी चेक करके ले आयो वो दूसर माँबाब बहुत माड़े लग ते सेलियां बहुत चंगिया लग दोस्त बड़े चंगे लग क्योंकि एही एक समाएं जेसने एं बारा तेरा साल तो लेके 19 साल दा छे साल दा सायमना समा संभाल ले आफ ते ओदा सारा जीवन फिर किते जानता में सिरफ ए समेनू संभालन दी लूड है संभालन दी नी कि तुसी कोई पार चुकना है तुसी कोई लेबर करना है संभालन दा मतलब कि बड़ी सोचना ले समझना है कि ए जीवन साड़ा है जे तुसी जीवन देवेच मा ना चूट बोल लिया मा ता लोग को उनके नी मेरी तीधा चूट बोली नहीं सकती और मैं के नी मेरे ना बोल लिया मानू ता दे ते इन्ना विश्वास है कि मेरी बच्ची चूट नहीं बोल सकती मेरी बच्ची गलत नहीं कर सकती पर दुजे पास से तुसी मेरे ना चूट बोल के गए कि मैं मेरी ममी ना दसना में के ते जा रही है इस करके मा दा विश्वास ना तोड़ इस पीरिड दे विच ताड़ी मा तो ज़्यादा ताड़ी कोई बेस्ट फ्रेंड नहीं है जो भी गल होए जरूर जाके अपनी माना शेयर कर जेड़ी भी गलता नो लगे आज ये गल जेड़ी ये गलत होई है अपनी माना जाके जरूर शेयर कर कदी में मा तो छुपाना ना आज जेड़े बच्चे छोटे छोटे खास करके मेर चाई नश्यावले पैरे ने क्यों पैरे क्योंकि ना नो दोसी बहुत चंगी लाग रही है वो भास रहा है वो केंदा पीला एक लाला सूटा असी नहीं लांदे कुछ नहीं हुंदा पहले हर कोई तानू फ्री दा चखाएगा फिर तानू ऐसा लाएगा कि तुसी वापस जिंदगी छ नहीं जासे आज दे मेरे एस तीने इस लेक्चर दा मतलब कि जादा तो जादा जड़े बच्चे विगड़ देने कुछ टीनेच लगड़ एक अठारा साल दे लड़के ने कत्ती साल दी लड़की ना व्याकरा ले मेरे को केस आया मैं किस तरह होया केंदा जी मैं थे स्टूडेंट सी न को क्टिशन पढ़दा सी मैं उस लड़के नों किया कि बेते तेननों था पता सी जे इननों नहीं पता ते तेननों थे पता सी सो बच्चो सब तो बड़ी गाल ते एस वेले तुसी अपने जीवन ते फोकस करना कि मैं पढ़ना है मैं पढ़के कुछ बनना है मेरे मापाप ने बहुत वड़े सुपने देखे ने मेरे मापाप ने मेरी माँ ने करांदा काम भी किता है जे करांदा काम नहीं किता थे किसे ने जे टीचर बढ़के पढ़ा रहे है थे ओ भी तड़ा काम भी कर रहे किस करके कर दिये कि मेरे बच्चे जीवन देविच कुछ बांजा किस करके कर दिये बिल्कुल ठीक हुन तुसी की चाहोगे कि की ओ मानू ओ चीज दिती जावे के ना दिती जावे आज तो फिर मेंनू दसो केडा केडा बच्चा आज तो है सोचेगा कि मैं किसे गलत पासे नहीं तपला मैं किसे वेरी गुड पर इगल दसो आपने इगल कहन देया रगुकुल रीब सदा चली आई प्रान जाए पर वचन ना जाए जे आई मैं बड़ी खुशी है कि वेरी गुड अपने बच्चो बहुत अच्छा बच्चेगा कि मैं कुछ चंगा कर ला मेरे बच्चे मुझे लोड़ा है मैं इन्ना खर्च भी काड़ा मैं पढ़ां देना लू पीशन भी रख मेरा बच्चा नंबर जादा ले जदो तुसी कार जाके अपने नंबर दखांदे हो कितना मां गोदिच लेंदी है कितना प्यार कर दिये बच्चे तु पाड़ लेया क्यार मैं सारा कुछ देख रहा हुँ खेंते हैं समझे एस करके एजड़ा पीरियड है क्रूशियल पीरियड है इसमों सी पॉस्टिव करना है एजड़े चों सी नेगटिव सारा करना है और आपने लिए कठा करना है पॉस्टिव एक चीज ताड़ी टीनेच में होर्दसना चाहांगी पहले असी सेकिंड ठार्ड तक चलो सपोस्टिव तक ही सोचलो असी स्कूलाच लेक्चर कर देशी गुड़ टाच बैड़ टाच पोजे बारे दास्तिश होन तानु सारे अनु पता है चाहिए वइस ने चाहिए गुड़ टाच की है बैड टाच की है पर होन उस तो अग्गे भी इक एक दुज़े दे प्रती अकर्शित होना एक दुज़े दे प्रती अपने पावजार करने इस टीनेच भी कई वरिया में नो बीगे अपने एडुकेशन बोर की ते कई सड़ी को प्रावब्लम्स आदिया कि हैजिटेट नहीं करना जितना डिनलभी कोई गाल लूंदी है अपने टीचर नो दसो अपनी फ्रेंड नो दसो अपनी मदर नो दसो पर सब तो पहलों अपनी मदर नो दसो जे मदर नहीं सुन्दी फि ते 181 ते कॉल करो, जे तानू पता है ता किसे हो और नू ये शेर करो, कि ए हेल्प लाइन्स ने, उन में तो में तो में दसन लगी कि जड़ी गलते मैं आन लगी हैं, में ने डढ़ी गला है कि मैंने इक स्कूल तो फोन आया, कि मैं एक सिक्स ने लड़की पड़ दी, ओधा आया आधमी नी बदनामी हो जाएगी, ओधा लृचा कर लिए चल्ड़ी और अगल ओधादे लगंगे, आदमी लिबदनामी हो जाएगी, ओ कुछ कर लेगा तो ओ गल्द दब ज़ती पर ओदे बावजूद कई वरी ओ आदमी अपनी आदत तो नहीं हटदा इस करके बच्चो तुसी एस चीज़ा खास्तिया रखना है मैं ए नहीं कहती कि कोई आदमी गलत हुंता है किसे दा बाप गलत हुंता है पर ज़े समाच हो रहा है मेरी काल नूँ समझ रहे हूँ समाच हो रहा है कि क्यों हो रहा है क्योंकि अग्गे कवी नशा करदा सी कोई शराप पीन दा सी ता पता लगदा सी कि यह दी बॉटल पई यह पी रहा है तो परे हो जाओ उनको एदन दे साइलेंट नशे ने जिदा सानु पता ही नी लगदा ऐसे साइलेंट ने सानु पता ही नी लगदा जदो भी किसे दे पाओ तानु माडे जे भी ए लगदा कि एदी नजर दे वेच कुछ भरक है मेरे प्रति अवाज उठा, रॉला पाओ स्कूल दस हो क्योंकि एक वरी कोई गलत काम हो गया ते उसनों दुबारा हीलता किता जा सकता है पर किते न किते चाहिए बच्चा लड़का है चाहिए लड़की है उसनों सारी उमर पार जुरूर तोना चाहिए पहिदा है जिड़ों किसे न शियर नहीं का सकता बेरी गल्लों समझ देऊ ए सीधा बच्चियों जरूर त्यार रखना है और दूसरा वैसे ता अचकल बच्चे बड़े सेंस्टिव होगे ने बच्चे नों भी पता है किसे कल्ले देखकर देवेच कोई भी रिष्टेदार होगे उदे नल नहीं जाना अग्ये जान्दे सी ओदो समा सी फुद समेदा परवर्तन है ओदो सोशल मीडिया इना हावी नी सी जिना हाज जानी इस करके कोई भी कवे चाचे दो पुतर, मामेदा पुतर आप मेरे को आजा, खोठे देआपा पड़ देया नहीं जाना भुरी ता नहीं लग रही था नो मेरी गल लगों ते जरूर कहना कि मैं मैं ते तुछी ठीक नहीं हो क्योंकि उस दी सोच उस मेले गलत नहीं होएगी जदो ने ता नो बदले बुलाया है पर जदो तुछी उदे कुल बैठे हो ते उदे हामोजे में चेज़ आने शुरूर की क्योंकि दीजर मेल एंड फीमेल कॉम्बिनेशन ता उदी सोच बदल गई और उस दे नाल किते ना किते हो सगदा ता डी लाइफ नो इस सीजान दा त्यान रखना है कल मैं पढ़या सी कोड़ दे विच्चो एक आदमी नो इवन में होंगाड सी उनो सजा मिलिये कि ओएक दस साल दे बच्चे नो कह लगा मैं कार चलिया आजा मेरे नाल में साइकल थे तेनो ले जाना पर उसने नाल जाके उसने गलत कम कुई एक कुछिवरी नहीं लड़किया नाल भी होता है लड़किया नाल भी होनता है बोइज ने दो चीजां तो में टियां रखना है कि एक ऐस हुमर दे वेच आपनी एक फिलिंग्स नो अपने माबापने शेयर कर जे तानू किसे लड़के ने किसे बॉई ने किसे टीचर ने मिवन क्या कि ऐ चीज खा ले कदी किसे को लो ऐसरा चीज लेके निस दिमा इवन चाहे तानू जाके दिखाने ही पावे अपने कारजन की देखो की चीज है तानू नहीं पता तुसी टेस की तानू चंगा लग तुसी दुझी वरी फिर पुछे तेर को हैगा समझे एस करके एस नू यूज नहीं करना दूसरे हो सकते हो कि तुसी बच्चे मोबाइल यूज करते हो मोबाइल यूज करना कोई बुरी गाल ने असी भी करते हैं पर उधी एक सीमा है यह नहीं करना कि पाजगे मांग गई है तो फ़ड़े वड़े तो मबाईल है जो जाके कमरेंच जाके ते उसनों देखा लाग जाओ ओचीजा देखो जडिया जेता उमर दिया नहीं वह किते ना किते तानूं डिस्टाब करने जाएं क्योंकि एगणिया चीजा ने किसे मेंटल लेवल नूँ खराब करने वेश सब तो बड़ी मदद कर तो उसे एक चीज नूँ देखोगे तो दो देन देखोगे पाच कि उसे दरा निया ही रील सा डिया आनिया शुरू हो जाने क्योंकि वह इनना थाडे माइन नूँ चेक कर इस करके बच्चो एक कम एक करना है कि कदी भी माबाब तो चोरी एस उमर देवेच जदो तुसी गोर बड़ी हो जाओगे ता नूँ पता लगदेगा कि इसीदा की नुकसान है इसीदा की फैदा है फिर तुसी अपने मास्टर आप मांजाओ अपने टीचर आप कि की गलत है की ठीक है फिर तुसी उस मबाइल नूँ सीमा देवेच रहके जुरूर यूज कर सकते हो पर जदो तानुए पता है कि अजे सानुए पता ही नी कि असी ओ एप्स भी खोल लेने या जिन्या साड़ते बैनने जिन्या सानुए इस बच्पच नहीं देखने जाए किने मजस के पहुंच देखो ञारते हो त DAVID awesome और ओपिस किनी वण देऊ हो अरेस्ट करते के तुसी फिर 5 बज़ Robbie तुबारा पढाई वले शुरू हो जान देऊ ठीक है? पड़ाई वले शुरू हो जान दे हो, किन्ने बच्चे ने विच्छो ट्विशन रखी होई है? वेरी गुड़, क्यों रखी है? क्यों रखी है? स्टड़ी कर दे हो, ने स्टड़ी है, सुमर चे तान। स्कूल पढ़ान दे तुशी आप ओ नहीं घर सक दे जिनना तुसी बार जान दे वेच टाइम लान दे हो, जे ओना स्कूल दे वेच पूरी कंसेंट्रेशन दे नाल, पूरे फोकस दे नाल, पढ़ लो दे तानू, अजे एस टेई ते, नाइंथ चे तानू डीशन चाहिए दी, नाइच मैच साहिस दी मैच सोच सक दियां, इस तो पहला टुशन दी कोई ज़रूरत नहीं हो, क्योंकि स्कूल लान दे वेच पूरा सारा स्लेबस करवाया जानता है, एक एक चीज जड़ी है, एक एक साम करवाया जानता है, ते आपमा उदे चे देड़ दो केंटे, पंद आपने सब्जेक्ट सारे नो टाच करना मुश्कल लगता है, बेरी कोशिश है कि जे तुसी स्कूल दे वेच क्यों मैं, कि पूरे कंसंट्रेशन ना पड़ो, पूरे फोकस ना पड़ो, ते मेरा ख्याल ज़रूरत नहीं पाएंदी, जे ता नो लगता है, तो कोई गाल नही क्यों है, ज़रूर रखाद, बेरी काल में, कैंदी कि ट्वीशन भूरी चीज है, बूरी चीज था मतलब है, साढ़े मांदे विचे गाल नहीं, आसी जाके विचे जाके उप्तों करना हो, तो उसे लिए इसे लिए स्कूल दे वेच होनी, पूरे अटेंशन नहीं पड़ते मेरी जो सोच है क्योंकि मैं बहुत सारे देखिया टीचर्स ट्विशन वाले ने उन्हें उन्हें दिखाया एक क्वेश्चन उन्हों पड़ाया और तो बत्ता नू समझ भी नहीं आंदी तुसी कि इना डाइब होते बेस्ट करांदी केड़ी चीज मैंनों समझ आई केड़ी चीज मैंनों नहीं समझ आई जेड़ी चीज नहीं समझ आई उन्हों साइट ते लिखो डाइडी लिखो यह एक कॉपी लओ उदे तो लिखो कि आज यह साम मैंनों क्लियर नहीं होया मेरी गाल समझ रहे हो समझ आ रही है उसनों क्लियर लिखो कि आज जे सोशल स्टड़ी दा एक क्वेस्चन मेंनों समझ नहीं आया आज जे साइस सा क्वेस्चन नहीं समझ आया जे तुसी टीचर को लो टूशन पढ़ा जान दे हो तो सब तो पहला ओ चीजा क्लियर करो ओ कैगी नहीं मैं लेसन पढ़ा नहीं पढ़ा नहीं मैंनों है चीज मेरी स्कूल पढ़ा जारी मेरा इधार टेस्ट है मेनों समझ नहीं आ दी पहले मेनों यह समझाओ मेरी गाल समझे क्योंकि जदो आसी स्कूल चाहने हो थे तो असी फिर एक बच्छा बोल दा सी बोल लेने हैं जदो असी ट्विशन दे बोल जानने हैं आसी डिपेंड कर दे हैं क्यों केड़े मैथड आ पढ़ां दी दैट सोकी परिगाल समय रहें जिस तरह पढ़ां दी असी उस तरह पढ़के आ जाने हैं असी अपना ब्रेन एक पासे बंद करके रख दे असी ओधा ब्रेन यूज करते हैं जदो तुसी अपना ब्रेन यूज करोगे तो फ्लरिश होईगा ओफ टाइल होईगा तानू होँ समझ आएगी आज तुसी गुगल करो किया सामनी आंदा तानू सामोथी आजाता है तानू किसे मैं भी पढ़ा नहीं अपने ग्रेंट सानू जड़ी चीज दी मैं समझ नहीं आंदी मीनिंग एथा की है एथा की है एक मिनट इसा आनू आजाता है होरी गल होर दसो एजडियान गर्ल्स न पुछूं कि कार्दे काम देवेच किन्नी हेल्प कर तो कोई बच्चा अपने देन चर्या देवेच अपने कार्दे वेच थोड़ी बहुत ही हेल्प करता है बहुत अच्छी बहुत अच्छी आप बचे बच्चा अच्छा अच्छा तो आप काम करते हो ममा के साथ खड़े हो ना चाय बना लेते हो थोड़ा बहुत खाना भी बना लेते हो बहुत अच्छी बहुत अच्छी बहुत अच्छी तीन अच्छे वेच जड़ा जड़ा तुसी कम सिख जाओगे तुसी कती देख्या कि कोई बाइक साल था बच्छा स्कूल जदाखल हो या वे तुसी कोई देख्या कि कोई वी साल दी लेडी नुको आजया तुरो टिपकारी सिख लें एच चीजा बच पंच आदे हैं एच चीजा जदो सी बड़े उन्हें ओदों आ दियां बड़े होके सिखनियां बहुत आख्या जदो तुसी नाल नाल अपनी मानों देख देख देओ अपनी बापनों देख देओ उन्हें देनाल हाथ उटाओं देओ ते ताड़ा फोकस गलत कमा वरसे नहीं जाता जड़ा तुसी टाइम गलत सोच च बताना है ओ ताड़ा टाइम जड़ा है पॉस्टिव सोच च बदल तो चार बंदे अस्बेंट नों तसेगी कि था डिता बेटी बहुत से अनी होगी चीज और चीज था नों मॉरल स्पोर्ट करेगी और मॉरली जदो तुसी स्टांग होगे तो तुसी कोगे कि जे मैं आज माना ले इस पासे कम कीता है कल मैं टीचर नों भी खुश करना मेरा ट होगे कि मैं अभी घर सकती है ममा कोई गाल नहीं तुसी चले जाना मैं कर लोगी जदो बच्ची या बच्चा एक हैंदा है कि मैं कर लोगा एदा मतलब टीनेज दा बैस्ट यूज कर लें अपने एस ग्लोरियस पीरियड दा इन्नों यूज कर लें और जेड़े बच्चे स्वाल तु तुसी निकलोगे तुसी नोट करना कोई एक बच्चे नों पुष करेगा जो जुटी हो एगी ना उन तो इस सारे बड़े बीबे बनके बैठते हो जो दो लड़कियां काट खास करके बॉइस यह हो जानता है मेल फीमेल चाइल्ड फरक हुंता है कोई इस सिमलाइज बच्चे नी एक काँगे क्वालिटी है कि किसे बच्चे नों कुछ हो रहा है तो उन्हों पकड़े उन्हों पुछे यार साथता नहीं लगी लिया मैं तो फस्ट दुआ देना यह नहीं कि उन्हों मजाग करे इस करके एक तुसी टीनेज एह सबक लेना है कि असी हमेशा एक बड़ा सिवलाइज परसन बनना है सब तो पहला अपने कार वास्ते फिर अपने स्कूल वास्ते फिर अपनी सुसाइटी वास्ते और जदोए चीजां तेन बनन गियां फिर असी अपने देश देक अच्छे नागरी को हांदा हक रख रख यह सब कुछ टीन बड़ मता फिर पlet thing इंक professionals jar validに हें बया सिखेंगे iç तोडेकं ओडर शाप पैसे दें टेने कि आच्छ पाय को dou क्षाल कि अग्डर्ट शिकलोंगे जिनित ट्रॉलड़ सिख लोग है कि मामा ने कुछ कहता क्योंकि उधे सर्थे सारे कंदा बहुत वड़ा पड़ा रहे ताड़े शेर्थे सिर्फ जाके रॉलाप्हाना की बने आ है में इने लिए फाण रहे बच्चे लुश्त करने न कर जाके बच्चे रहे त्युश्ता हुना चाहीदा है कि मेरे मां मेरे वाट से बस्ट बना रही है कि उसमें जो बनाया होएगा वह बैस्ट बनाया होई का तुसी खुशी खुशी उन्हों असेप्ट कर एह है टीने की क्वालगी जदो तुसी एठे अच्छा खाना समझ गए कि मेरे माँ बाप ने मेरे वास्ते बेस्ट कीता है तो तुसी कदी भी वड़े होके किसे इनुखान तो ना नहीं करो मेरी गलनों समझ रहे हो ताड़ी माने हमेशा एह सोच आ कि मेरी बच्ची ने मेरे बच्ची ने स्कूलों तक का आना है उन्हों एह चीज पसांदा सब तो बैस रीताड़ी बनाएगी पर जदो तुसी जाके उसनों कुछ अब्यूस देवेच गलत इग्नोर कर देंदे हो तो मापयों एप्रिशेट करना है मापयों या साड़े प्रती दित्यों हुए या सिवावा असी खुश नसीबा की साड़े वास्ते मापापी करते हैं सो बच्चो टीनेज जेड़ी है ओ देते फेर असी फोकस करागे कि सानों एस देवेच एक फोकस रखना है कि मैं चलना किद्धर किद्धर चलना चानने आप माइस से एज देवेच से जैस साही रास्ते थे आल्मोस जदो तुसी एथे करके पहुंच रहे हो एक चीज दा अंदरो कई वरी ताड़े मापा पूछ देने कई वर तुसी आपस भी डिसकस कर देओ बच्चे कि असी केड़ी स्क्रीम बले जान किसे दी साइस अच्छी है किसे ता मैथ अच्छा है किसे माबाप दी सुपन है मैं अनु इन्जिनियर बनाना है कोई कहना है मैं टीचर बशन के करना है एक चीज दा आनू एस दे क्लीर हो जानी चाही दिये खास करके जाना उस दे साब नल उस सब्जेक्ट्स नो अपना माइंड मीक अप करो उदे फोकस करो पढ़ाई दे नाल नल उस दे नल एक्स जो भी पड़नवास दे उस नो पढ़ो क्रंट प्राब्लम्स नो पढ़ो क्रंट आफेर्ज नो पढ़ो आले द्वाले बारे जानो एह बेस जड़ा टीनेज है एह साथे केरियर दा बेस है अधार है और बात दे वेचे साथे जीवन दा अधार बनता क्योंकि सब कुछ एथे ही बनना है चंगा भी एथे बनना है पॉजिटिवली हैपिली सेटिस्फेक्शनल जी होगे जिनना है दे तो ज़्यादा तो ज़्यादा कम लोगे अपने आप तो उनना तुसी एस तो successfully अपनी केरियर वले अपने लक्षे वले अपनी मंजल वले और जेड़ा भी लक्षे तुसी अपने मांच मेकप करना है उन बार बार फ्लेक्शूЙट नहीं हुना क्योंकि कई तुकि देखना था डाइंट्रस्ट किने तुसी तुसी कि ना ज्टो तुसी कपेबल हुआ। तुसी किने कर सक देयो 양ाई। अір एस धान बार-बार बदलोगे तो ओर साथ टाइम पीरियड वेस्ट होएगा, मनी वेस्ट होएगी, तड़ी अनर्जी वेस्ट होएगी. ए अनर्जी गिविंग पीरियड है, कहते टीनेजे में सब तो सुपर अनर्जी हूँ. टीनेज की है, जदो साथा बच्चपन खतम होचानता है, ते असी जवानी दी तहलीज ते पैर रखना शुक्त हूँ. और ए साथी 12 तो 19 साल दा में पीरियोड हूँ. ए ता मतलब 19 साल तक आल्मोस बच्चे जड़ी है, प्लस टू कर लें दे, मोसली ता ठारा साल तक कर लें दे, मोसली अठारा साल तक कर लें दे, एतने जिनने बच्चे बैठे किसे नेकार ग्रैंड मदर है, नानी होवे तुसी अपनी दादी नू समा देन दे हो, दादी को बैड़ दे हो, शाबश कदी कोई गालबाद कीती, की गाल कीती, जड़ी ता नू दादी नू करके चंगी लगी. थोड़ा सागे हो जाओ, हाँ जी, वेरी गोड, वेरी गोड, की जो स्कूल चुन्दा, जाके दस्दे हो, तो ओकी कहन देगो, उनन चंगा लगदा है, बहुत अच्छ, दादा जी भी है, अच्छ, दादी है, तो उन्हें पूरी अपने दादी दी गल सुननी है, जो उनननों कोई जुरूरत पाएगी, उनननों इग्नोर नी करना, कई वरी माबाब बीजी हुन देने, इस हड़े संसकार ने, की बच्चे जड़े ने, अपने ग्रेंट पेरट्स ना जोड़, उननना दे हुन दिया, बच्चे नों बहुत वड़ी इक शेल्टर हुन पाएग, वेरी तक उन्हों मैं पड़ाया, और अजे वी, ओ, मेरे ना सौंती, रात, साड़े दास उन्हें अलारम लाया, की साड़े दास तुसी मेरे बैड़के, मेरे ना ला जाना, फिर उन्हें कहना, अद्दा केंटा मेरे ना गल्ला करो, बॉंडिंग, ए है टीने दे अच्छे बच्चानी निशानी, कारण जदो तुसी कल्ले होना शुरू हो गए, जदो तुसी दूसरे आखोलो अपने आपनों बचावना शुरू कर देता, जदो तुसी कल्ले रहन दे विच खुशी मसूस करन लाग गए, एदा मदल तुसी क जदो तुसी आपने आदे विच विचरना लाइक कर दे हो, तुसी कुछ भी छपाना निचान दे, तुसी बिल्कुल काइंड हाटिड अपने शियर, अपने खुश्या, अपने कोई सीकर्ट्स, अपना की स्कूल चोया, किस टीचर ने की क्या, अज केड़ा फंक्शन होया, हमेशा शियर करोगे, जे तुसी कल्ले नहीं रहते, ठीक है, एस करके, एनी ही कि जदो तुसी पढ़ना है, ताड़ा स्टडी रोम है, तुसी कल्ले बैठो, पर जदो ता नू कोई कह रहे है कि आओ बच्चों कठे खाना खाने है, तुसी कौन नहीं, मैं तक कल्ली खावान ओ तो माबाप कहनगे कल्ला क्यों कहनती है, एनी मैं कह रही है कि तुसी गलत होगे, पर कोशिश करो कि जदो एक परवार्दा मतलब होंदा कुछ राल मेलके बैना, ओ टीने ही दिया, बहुत सर्या समस्यादा हल होंदा होदे बेच, कि जदो असी अपने विचार एक दूसर कि जदो मैं छोटी सी एद्दा होया, बड़ी सिस्टर बैठी होएगी, या बड़ा ब्रदर बैठा होएगा, तो तानु होएगा, फिसारे नाल थोड़ी जी चेंज आंदी है, कई मेरी तुसी कोई गलकार कर दे हो, तो तानु कोई कह देंदा है, तु होज़े छोटा है, जो तुसी पड़ा बैके काल कार दे होते होते है, तो वो कहते हैं, जी आजे तो बड़ा नी हो गया, एद्दा, एप पीरियड सब ती आंता है, सिरफ असी नूँ हैंडल किता करना है, एक के दा और हैंडल करना तरीका है, कि हर पच्चे दे अंदर ना कोई इनर तेलेंट ह काम ही दियो, की हुदा है, येस, कैसी, नम जैसे कोई डांस में, वेरी गुड, ये ही सुनना जान, बिल्कुल ठीक, बैठे, कारण है कि ता डेकोल कोई हुनर है, तुसी कोई पेंटिंग करना अच्छी जानते हो, तुसी डांस कर दे हो, कोई सिंगिंग कर दे हो, कोई ता नो एक अंदर सेटिस्फेक्शन मिले, तुसी ओ जरूर करो, ओ दे वास्ते अपने वास्ते अद्दा पोना केंटा, जरूर काम करो, मैं टीनेज होर भी कहना चाहूंगी, हेलो बच्चे, अजे थोड़ी सी रहेगी, ज्यादा लंबी नहीं, ओ दिच तुसी की करना है, क तुसी कोशिश करो, अद्दा केंटा उनको मेरे को पेजना, मैं भी पढ़ा होंगी, ओ दिच तुसी पढ़ा के देखना, तुसी पढ़ा के देखना, ता नो किना अनन्द आए, या कदी ता डेकोल कोई एक्स्टा कॉपी रहेगी, फिछले साल दी नमी पही रहेगी, तु तुसी थोड़ा समाजिक बनना शुरू होगे, तानों यह पता लगेगा कि असी अपने खुशियां तुझे आना भी शेयर कर सकते, जे ता डेकोल कोई एक्स्टा पैंसिल्स ने, या ता डेकोल कुछ यह तरह दो कोई एक्स्टा सभान है, तुसी उन्हा है पर नो यूज क साल दा पीरियड, जिसनों तुसी टीनेज कहने है, जिसनों किशोर वस्ता कहने है, जिसनों तुसी अडॉलसेंस पीरियड है, यह साडे सारे जीवन दा बेस है, अधार है, जे तुसी एसनों मजबूत कर लिया, ते ताडे जीवन दी जड़ी, नहीं मजबूत हो जाएगी, उदे उते तुसी किन्यावी बिल्डिंग्स खड़ियां कर लो बिल्डिंग्स खड़ियां करना मतलब कि तुसी एक किन्या डिग्रीज ले सक दियो तुसी किन्ये कोर्सिस कर सक दियो तुसी किन्ये अग्ये वाग सक दियो जे तुसी एस पीरिड नो अपने खंबा देवेच सबाल के रखिया जे एनन खोल दिता कोई किसे पासे जा रहे है कोई किसे पैसे जा रहे है फिर ओ टाइम ता नो जिन्दगी देवेच कदी वापस नहीं आना फिर तुसी ओ जड़े कमजोरिया ने ओ तुसी किसे ना शेर भ इतने हो यहां ओ असी कदी किसे ना शेर नहीं करना जिन्ने विए थे बच्चियां बैठियां ने ओ याद रखना जिलेके लेजो कि एक हेल्प लाइन है जिन्नों वी कदी लोड़ पवे इवन कार्च पवे बार पवे यहां किसे तरह दी भी लोड़ पवे 181 थे कॉल करना यह सिरफ तदेव वास्ते नहीं, यू आर दा मसंजर्स, यू आर दा अम्बैस्थरस्, साघ्रा तुछी मैसिस अगे खनवी करना है शाधा विंक लोड़ पैंदी लाइस कॉई पर जदो तुसी नहीं दास देते ओस आदमी दा होंसला हुर्वत जद उसनों पता है कि मैंनों कड़ी सजा मिल जानी अवाज उठानी है अवाज उठाओ गे ते कोई ताडेनल खड़ा होईगा जे तुसी अवाज नहीं उठाओ गे ते ताडेनल कोई खड़ा नहीं होईगा एस करके जुलम सैना नहीं जदो तान कोई लगए कि साड़े वारे मेरे पिछे को या रहे है में नूग गलत कूर रहे हैं मेरे ना कुछ गलत करन दी कोशिश कर रहे हैं ते तुसी उसी टाइम अपने टीचर नूँ जे स्कूल चो क्योंकि स्कूल ची भी कई वरी बार दाता हो जाएं जे तुसी कार्चो तारी मद करने कोई कजन आया है कोई गलत काम करन दी कोशिश कर दा है उससे वेले बार पच्चो उससे वले आवाज उठाऊ कदी अपनी वाज नूँ दबानानी चाहे लड़का ये लड़की है अपनी वाज खुद अठाऊंगे ते ताड़ी पिछे कारवा बनेगा जे तुसी अप निखे बड़े पासे पड़कावेगा देलता नू काएगा चल ओवी चलिए फिलम देखना पामी चल दिया फिलम देखो जरूर देखो बुरी गाल नहीं पर अपने पेरेंट्स को पुछके देखो ताकि पेरेंट्स का अटता नू डीक देऊन ते पता लगे कि यो तब कि अपना स्कूर्ट चेंज किती दूसरी ड्रेस पाई और उत्थों स्कूटर राके चलीगी वापस आके फेर उदा और अचानु कोई पेरेंट्स ता फोन आया बिता ड़ा बच्चा नहीं पहुंचिया जो तो स्कूल पहुंचे तो कि इने बच्चा ते त्थे आया ही नह हुआ बच्चे निफ फोन किता ते उन्हें यह शोर नहीं किता कि मैं तेरे स्कूल जा चुकी उन्हा क्या बच्चे कि नीक देर चे पहुंचेंगे कर नी ममा बस मैं आरी यह स्कूल निकलन लगी है उन्हा ना सोचे भी उन्हें दा स्कूल रह थे बार खड़ा है यह अपश्याद करना यह जड़र्वी कि अकम करना नकल करना गलत है तुस तीसरी वरी कर दें मिलनी है यह से करके जे बच्ची किसी को लो भी जाने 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 ज़ल्टी हो जान दिए पें खुलके अपनी माना जाके ना खड़िए किसे तीचर करो प्रणा करो। उसे अपनी कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं पर जागना जरूर है सुत्या प्यानू तक गडियां वाले भी रौज जांदे जड़े जाग देने सिर्फ वही बच्च देने जो ऑज ने इस सेमीनर दा ताडे रूबरू होना मेरा इको मकसद है कि किसे भी बच्ची ने आपने आपनू काट नहीं समझना उन्नों शेर करना जे शेर करोगे तो अननों ताडी शयाता समझाएगी किसे अंझान मंदे नाल नहीं जानग लाई कोई पूछ रहे है रस्ता किंदर है ता आपने वैसे ता तुसी जादा बच्चे बसी से जानदे हो जादा बसी से जानदे हो के पैदल भी जानदे हो चलो, कोई गाल नहीं पैदल, एस जगा बन्या साड़े ली, असी जाना है, पर अवेर होके जाना है देखना अगे साड़े कौन जा रहे है, पिछे कौन जा रहे है, तुसी ये सुनिया होना है कि कई वरी कोई अद्दा नहीं, चीज भी सुंगा आ जान देने, जड़े उक पर सुट जान देने, इस करके गल्ला खार दे थल्ले तयान करके नहीं तुरे जाना, जदो सड़कते पर एजे चारे पास से अ मैं वेर हो ना कि इसी की पर जाहीं, तो अजदे ऐस क्रूशिल पीरियर, सैंस्टी पीरियर, लिछ फोल अफ अनरजी, सक्सेस था सब तो वड़ा कारण, सैंस्टी मैं अस्था सब तो वड़ा कारण, पर इस ते उप्ते, आसी बड़ी इसली, जित पासक जिया जैसे यह तार लिए कि असी सिद्धे रस्तल सी कोई गलत काम नहीं करना एंसी fighter yap d मैंड içer करना आपने management करना आपने management आम फोकस करोगे ऑन वाला पीरिएड पर अधिक किपiese रऊद्ध कर 2008 जलोड कर क intertw份ले से जानते की एंगा कोई का मैं में सेल्फ अनले वे उपने लिए पर चंगेदा मतलब टीचर पड़ा रही सी मैं अपनी से लिना गला किर देशी क्रशिए कि यहाँ सपने सभाट का मुद्ध के मां जूठी डिए अज में स्कूल देवेच किसे ना गलत नहीं रहुता जो तो सेल्फ अनेलिसिस करोगे न तो तो सेल्फ रिफॉर्म होंगे उसी अपने हम सुधारना शुरू करोगे कि मैं कोई गलत काम नहीं करूँ सो आज तो बात जेता नो कुछ बेरियां गलत चंगियां लगिया हों तो हर बच्चा दो गलत जरूर लेके जावे एस तीनेज तो बचली कि मैं कदी भी किसे जाने अंजाने दे नाल नी जाना किसे दे बहकावेच नहीं आना किसे को लो कोई चीज पकड़ के दुझे नो शे देबादो बुछ लिए यु पकड़ लेनेया पर साद ओनों नी पता ओँदे एबेच की अ कोढ़ेच दृषावी हो सकदा हो ओदेवेच कोई भॉम्ब भी हो सकदा है तुसी कहना सौरी बे सक ना वी जवाप देो तुसी किसे मैं हम दर्द नहीं बनने एं उमर हम दर्द में पूरह उंदर किया देख नाल और जे तुसीmust अजद amendment और सэт कम शरू कर दियो तानों किसेilंशन दिल्दो आई तो सारे बच्चो प्लीज मेरी रक्वेस्ट करना तोटली वेस्ट अब मनी एंड टाइब ठीक है नौमी तस्वीच जे सानू नहीं मैट समझां दी साइस नहीं एर तक तुसी अपने स्कूल ना दे पड़ाए होए टीचर दे अंसार चलो जेड़िया तानू फेर क्या है जेड़िया वीकनेस इस नहीं डाइरी ते या कॉपी ते नोट करो जेड़े जेड़े कलास दा सब्जेक्ट है टीचर नो पुछो कि मैं बाच सानू एक क्वेरीज ने जे तुसी एक दिन वैसे भी टीचर नो कह दोगे कि मैं पाच दा साथ मिंट जा पहलों आखे या पिछों साड़िया क्वेरीज क्लियर करते है तब मैंनू नहीं लगदा कोई टीचर कहेगा कि मैं नहीं करना ठीक है एस करके आज तो बाद जेडियां गल्ला में तनू कहीं है कि ए टीनेज हूँ एस तरह ग्लोरियस पीरियड बना लो इस तरह गोल्डन पीरियड बना लो कि ओन वाला साड़ा समाज़ड है असी अपने माबाप दा अपने स्कूल दा अपने पड़ान वाले टीचर्स नहीं ओद ये जो साड़े तो एकस्पेक्ट करते है सारे असी चानने है साड़े हंड़ परसेंट आँ सारे बच्चेयां दे विच्चों नहीं आओदे कुछ बच्चेयां दे आंदे है कुछ दे नहीं आँदे कारण स्लेबस एक को ये ताइम एक को ये पड़ान वाले टीचर एक को ये एदा मतलब किते ना किते कमी साथ दे वेच जे आपा भी अपना फोकस लेके चलिए भी असी भी हंडर्ड परसंट लेके अपने नाल मुकाबला करिए किसे नाल करंदी बुझाए अपने आपनाल मुकाबला करिए तीन एज दियां एदर उदर दियां गलत पठका अफतों बच के अपने केरियर ते कॉंशिस होगे अपने केरियर ते फोकस करिए ते बहुत सार्या समस्यादा हल ताड़े बच्चियां कोल है साड़े कोल नहीं असी था नू एक केंटा लेक्चर कर जवांगे ममा ताड़ी जाओगे यद्दा केंटा कर ता नू कोल बैठ जाएगी पर सारा देन ताड़ा आपने वास्ति तुसी ओदे वेच किनना संसियरली काम कर देओ ये ताड़े ते टेपेंट करता सो किसे ने कोई एसे सबंदी कोई गाल पुछनी होवे मन करदा होवे कि मैं अथे समय काल समझ नहीं आई जाए ठीक नहीं लगी कोई भी बच्चा कोई भी क्वेरी ले सकता कोई समझ आई ये ता न जो मैं गला किती है किसला लग जया है कि एक लगा ठीक नहीं घंक्यू so much किसे बच्चे नब मन करदा होवे कि मैं मैं अम ना कोई गाल करना है मैं पुछ नहीं कोई भी बच्चा कोई सकता है मदरली पोच्छ सकता है कोई प्राब्लम नहीं किसे बच्चे दो मांने ही कोई सवाल हो democratic सवाल कुछी सवाल करन क्वाल सव לא कि आज में तियारी कर आज और जाने बच्चे कुछma कर देगा यह नहीं कि बच्चे स्वाल पुछ टीचर स्वाल पुछ ते तुसी जो आप दियो, तुसी भी स्वाल पुछो कि मैं मैं चीज समझनी आया, मैं अगर किलीर किना करनी है, मेरी ग्रेंड़ नौट रहे, मैं हास दिया, मैंनु साइंस नहीं सी, जो मैं कोई समझा देना नौण उन्हें करना ममा तूई सिकरादेता और मेननौ समझ नहीं आया मेनौ समझ नहीं आया तूई अपने वेएना दास्ते और मेनौ पता सिक links मliořा लिखीता है जे में अचक्ण दी master नहीं है तो मेननो ओदे clarity नहीं है इस करके तूशी teacher मों पुछना है, सवाल करना है कि बच्चा पढ़ की आंदर सिरफ पढ़न वाले बच्चे या के सुवाल कर आई तो सारे बच्चे ने कर जाके रोज नोट करना है कि मैंनू केडी चीज नहीं आंदी मैंनू को कि इन्ने मिनट मैं सानू पांज मिन्ट एक्सरा चाहिए दे हैं सानू केरी साढ़ियां हो किसे नहीं मिठियां मिठियां गल्लाच नहीं आना किसे दे कि मैं तेनू कोई गाल नी नंबर मैं तेरे लवादांगा ये करदांगा वो करदांगा किसे ने गल्लाच नहीं आना ताड़ी अपनी मेनत ही हमेशा ताड़ी साथी बनें ताड़ी मेनत ही था अपना फाल देग किसे दा कीता कोई ताड़ा नहीं है सिरफ तूसी अपने वास्ते और अपने वास्ते का ओके बच्छो थाइंक यू सो थाइंक यू सो सेंट सुल्द डिवाइन पब्ली स्कूल में ब्राइन दे विच सेमिनान लगाया गया जो कि अंडॉलिस पिरिट दे प्रती सिगा बच्चा नों बहुत सरी गला सी खायें गिया ते सदे नाल सोशल मीडिया ते हमेशा चाहे रंदे ने परवीन अब रोल मैं खास एक्टिविटी लेके हमेशा ओना दी कोई ना कोई गाल लगया अंदी रंदी और बहुत अच्छे सी टॉपिक हुन दे ने ते आज जो में ब्राज स्कूल दे वीच पहुंचे सी की और अधा क्याना है आउ कर दिया गलबार मैं बहुत बहुत स्वागर सब तो पहलो मैं प्रिंसिपल माया और शेयर पासन संगीता चोपड़ा जी दी बहुत बहुत तानवादियां जिना ने आज में नो एस वेड़े दे वीचांदा मौका दिता और बच्चेयां दे नाल रूब रूब हुन दा मौका दिता आज ता मेरा में टॉपिक सी अडॉलेस न्स पीरियोड जिसनों ऊसी कुछ और वस्ता वी कहने हैं जिसनों बच्पन तो जवानी दी तःलीज तक जान वाला समा वी कहनें यह जोड़े समा हुन दा है बहुत क्रूशियल हुन दा है बहुत सेंस्टीव हुन दा है इस नाल कि बड़ा स्ट्रग्लिंग पीरियोड है ते स्ट्रग्लिंग नाल एक बड़ा सक्सेस्फूल भी पीरियोड है जे कर दी स्कूल दी टीचर्स स्पोर्ट मिल जाए ते बच्चे एस टीनेज दे विच इस अपने इमोशन नो अपने आइडियाज नो एक एसे टंगना यूस कर स ते एस अड़ा बे सुनता है जे असी एस समय नो बजाए कि किसे पठकंदा पीरियोड भी कह दें देने किसे गलत पासे जानदा भी जे असी अपने इस पीरियोड नो अपने राइट पाथ वले अपने गोल वले लेके जाए ते एस साड़ा आन वाले जीवन दा अधार हु जे कोई लड़किया अपने राहे तो पठक जाने हैं क्योंकि एस पीरियोड दे वीच 12-13 दे नेड़े वीच बाइलोजिकल चेंज ही जानती है यह बट नैचुरल है और उन्ना दे वीच देख देया कि बच्चे आनू ना पेरेंट्स ना लो जादा फ्रेंट्स यंगे ल प्रेंट्स ना दिखोल बार नहीं जे टीचर्ण नो कोई समझ नहीं बच्चान वांदी यहां करतों डर दे कोई घल नहीं कर सकते तो अपने टीचर वीच ना स्कूल चाहके शेर कर। क्योंकि कई वरी मादों डर जानता बच्चा की जिक अर्दे विच मादे प्राने कोई कि अपने टीचर ना शेयर कर सकते क्योंकि यह ही लाइफ बिल्डिंग पीरिड होता है जिदे असी अपना केरियर बिल्ड कर दे अपनी लाइफ बिल्ड कर दे हम और जे अपा इस वकत कि ते पटक गए ते रब ना करें और जिडियां असी कमजूर या जा जिडियां सानु च चांदी सी कि पीरिड दे वेच और जी करना चाहिए ते Кी की नहीं करना चाहिए उन्हाइने बड़े त्यानना सुनियां hear you regis up Nia यह पुछिया और ना उन्हान लिदी कि में जो तूसी किया सब्सेंदें और और या जो आउटरांगी में जहा दिलंगा ञार आपधे पुब्लिक स्कूल या सिंट शोल्डर ड्वाइन पुब्लिक स्कूल दे बच्ची होंदे उन्ना दे विच मैं चीज इक देखी है कि ये बच्चे बहुत संसकारी है क्योंकि आम बच्चे इनी पेशन्स ना नहीं सुन्दे ये दा मतलब कि टीने दे विच जेड़े असी है और शुरू जरूर हो चुकी है तो बस से ही कहांगी कि परमात्मा इस स्कूल नों होत रक्कियां दे पचाये क्योंकि एस स्कूल ने इस इंसीचूशन से सिंट शोल्डर ग्रूप ऑफ इंसीचूशन ने बहुत वड़ा योगदान पाया एजुकेशन दे विच जेड़ी एजुकेशन कोई बच्चे नहीं ला सकते सी जिड़े ऐसी एरिया सी जित्ते बच्चे नहीं जा सकते इनने ओथे भी अपनी ब्रांची स्कूल के एस पापुलेशन नों अवेलेबल बनाया कि कोई बच्चा एजुकेशन तो वांजया ना रह सके इसे करके तुसी देखो क आज सेंच ओलदर दा हार स्कूल हार कॉलज इनने बच्चे ना परेपए ने एदा मतलब किते ना किते इनना दा कोई प्लस पॉइंट होएगा कोई ना कोई शाइनिंग स्टार्स होनगे जिस करके हर कोई एथे आके पढ़ना पसंद करदा है और मेरा भी एथे आन दा एज़ी कि मैं ताड़े सारे ना रूबरू होँआ आपने विचार बच्चाना शेयर करा ताकि कुछ ना कुछ समाई देवेच जड़ा भी किसे को लुंदा है जो दुज्जे नों वंड़ेगा ते ताद ही समाई जड़ा अगे ग्रो काता है समाई बड़ा बलवान है समेध नाल चलो गेटे तुसी विएगे जाओगे जिस तरह समाई चलदा है उससी तरह अपने आपने आपनों टालना भी पैनदा है पर गाल करते हां बच्चे ली बच्चे हमेशा अपनी मानमाई कर देने पर जे पिता माता फादर पुरे फैमली दा अना दो पर हाथ थोंदा है उना दी नाल थो टोई डाट वी हुंदे ते बच्चे हमेशा सिध रस्ते जान देने बच्चे हमें योगदन हुंदा है और गुरुदा टीचर दाते जिस तरह मैं होना ने दस्या पर वीन अबरोल जी ने की बच्चिया नू तरीके नाल समझाना चाहिदा है Good afternoon to everyone. We are very blessed that we have Mrs. Abrol, a social activist today in our school and she is such a wonderful person that she shared her experiences for adolescence awareness. Especially the students from grade 7th to 9th were the part of this seminar and she shared her own personal experiences and with this I hope the children were motivated also and they have learned a lot from them and I am very happy and the management, Mrs. Sangeeta Chopra ji, she has given us this chance that these such kind of seminars should be introduced in the school so that students can learn different kind of things. They should not only learn new things in the school from education but they should also come to know this thing that how we have to live in the society. So I think these kind of seminars are always a big booster to the students, to the staff members and to the principals also and this is a very nice or very wonderful seminar. And I sent a big thanks to Mrs. Sangeeta Chopra ji and Mrs. Praveen Abrol who was there and give us such a wonderful seminar on the adolescence awareness to all the students. Thank you.